जब भी किसी कारेकरम में बॉलिवूड के दिगज का लकार शामिल होते हैं तो वहां कई बाते सीखने को मिलती हैं तो कई रहस्ये भी खोल जाते हैं नमस्कार स्वागत है आपका Next 9 News में आज हम आपको हमारे इस खास प्रोग्राम में बॉलिवूड के शांदार डारेक्टर रुमैंस के जादुगर कहे जाने वाले महेश भट के साथ बॉलिवूड के दिगश अभिनीतरी शबाना आजमी और जाबिद अकदर से जुड़े कु महेश शबाना ने अपनी बाते रखी मीडिया के सामने नजर आए और हर बात उन्होंने कही सुनिये क्या कहा उन्होंने वाल हम बात कर रहे हैं इस खास चिपोर्ट में महेश भट शबाना आजमी और जावेद अकदर जीहां शबाना महेश और जावेद जब नसर आए अब यहाली में यानि कुछ तो तहले कैफी आजमी सेंटनरी के सलिबरेशन के मौके तो वाह शबाना ने शब्दों से हर किस कंदर लेति क्ये monsters फोटी थे शबाना की अपने पता के सामने अपनी बात रखी ती जवाब दिया तो वहीं शबाना और भी करी रासोडिके महेश आलिया भड के बापा महेश भड के साथ शबाना के रिष्टे का खुल गया राज शबाना और महेश भड एक तुस्य की है करी और दोनों के बीच अच्छे तालुखात हैं ये भी सामने आ गया रहा, जावे दख्तर के सामने उनकी पत्मी शबाना महेश भट के साथ भी नज़र आए, जहां महेश नी भी अपनी बात रखी, आईए हम आपको सुनाते हूँ आज के इस मौके पर आप कैसे यार करते हैं? ये पेन फेस्टिवल एक बार फिर हमको री इंट्रिजूस कर रहा है फाउंटेन पेन से और उसका केंद्र बिंदू अबबा यानि कैफि आजमी साहब को बनाया है क्यूंकि ये उनकी हंड़िट सेंटिनरी सेलेबरेशन हैं और कैफि साहब को मटेरियल चीजों से कोई दिल् आना था और इन्हों ने कैफि साहब को ये ट्रिबूट पे किया है I think it's very befitting and as on behalf of the family I'm very grateful आज का ऐसा टाइम आ गया लोग उसी पेन से लिखते हैं कि आमिर खान और नसुर दिल शार जैसे अक्टर देश में सम्मान के लाइक नहीं है कि ये मायूस नहीं होना चाहिए क्योंके हमेशा ऐसा होता है कि अटाक किया जाता है लेकिन जब आप अटाक करते हैं और जब ऐसा लगता है कि रात बहुत अंधेरी है तो सबंजिए कि सुबार होने को हुई कि यादों को हम तादा कर रहे थे यह एक मौका था कि हम वो सोच जो है वो जिसको वो सिंबिलाइज करते थे उसको हम दुबारा याद करके अपने आपको री डेडिकेट करें वो जिसके समकी शक्षिय थी प्लूरल इंडिया डेडि़ इस्टुड फॉर उसकी याद हम आज तारा कर रहे थे और I think that was the most important thing that we were doing here. लोग फांटन पेंस के साथ खेल रहे हैं बिलकुल ऐसे लग रहे थे जैसे बच्चा खेलोनों के साथ केलता है वो मासूमियत वो पाकीजी दुबारा कहीं पर हम अपने अंतर जगाएं बिकॉस इंडिस एज ओफ कम्यूनिकेशन कहीं पर हम एक दूसरे से कड़ गए हैं शायद ऐसे अपना मौकवे से हम दुबादाज को रिइगनाइट दो पाएं. मातिनों हजरात आदाव बहुत बहुत शुक्रिया के इतनी जल्ली सुभा में आप सब लोग यहां इतनी बड़ी ताइदाद में आई हैं मैं आपकी बहुत शुक्र गुजाद हूँ. दरसल जो छोटी-छोटी तकदीर हैं यहां हुई तो मुझे ऐसा लगता है के हमारे अंदर सिर्फ जो हम प्रफेशन करते हैं वही नहीं उसके अलावा एक शायर भी होता है. क्योंकि जेस तरह से Nikhil Ranjan और Anuch Puddar ने अपकी बाते ही कहीं, तो वह बिलकुल मुझे ऐसा लग रहा था के शायरी कर रहे ते हैं तो. Thank you for your beautiful words. Vishal, you have worked so hard here. It has been just a journey of such passion and I know that you've been supported by the sponsors, by your family and then my daughter Namrata and her team who've really worked very hard for this. Thank you very much. आज से बहुत चोड़ा सा प्रोग्राम है, हमने सिर्फ यह तैप आया था कि आज क्योंके Pen Festival कैफी साहब की नाम पर 100 Special Edition Pens निकाल रहे हैं, तो वो क्यों निकाल रहे हैं, उसकी जरा सी बात मैं आपको बताना चाहती है। कैफी आजमी साहब उनको material चीजों से कोई दिल्चस्पी नहीं थी, उनको दिल्चस्पी थी और जिसको वो वैल्यू करते थे, वो था उनका Communist Party का कार्ड, उनकी 5000 किताबें और उनके Pen, पैन के मामले में वो सच मुझ ग्रीडी आर्मी थे, सिर्फ पाउंटन पैन से लिखते थे, सिर्फ ब्लाक इंक या ब्लू ब्लाक इंक से लिखते थे, और जितनी बार मैं आती थे, बाहर से कहते थे, मेरा पैन, और मैं कहते थे, अब कितने पैन मैं आखर आपको दे सकती और पर अगी तो पैंदी भी वे लुट में। टूह पैंगे। जग्ट टूह पैंग्ट में रमाने जगे हो सापनती है जग टूह केंगे। चक्ष्वर के लुट पार अप्ढ़ आगे पैंगे जग्टूम साथ, विल खुए लुट पाराद हमें। to that, he used to also send his pen to a fountain pen hospital in New York, which I didn't know. तो मैं बोलती थे अच्छे communist हैं, आप New York भेज रहे हैं, अठारा मॉबलांक पेंस आपके पास हैं, तो कहते थे, एक अमीर मेरी बेटी और बहुत सारे दोस्त हैं, जो अमीर है, और फिर कर लेका हैं. अगर्ला मा मेनने किसी फ्रेंड में मुझे का मॉबलां पेंडेखा, तो उननी का, तुम क्यों का दियां, तुम क्या करऊगी इसका, तो मैने का, मैं भी लिखती हूँ पेंडे मुझे वह ले लिया, और फिर मेरे फ्रेंड को ने को बहुत खुपśुरत खत, और वो भी, पोे हम हमेशा यह कहते हैं कि the pen is mightier than the sword. I saw my father practicing that. He used his pen to great advantage. One of the advantages I just told you, के मेरा pen pinch करने के लिए उन्होने अपना इक्षेर लिखती है और वो pen खा लिया. एक चालीस बरस के बाद जब अपने छोटे से गाउं मिज्वा में गए तो उन्होने देखा कि यह गाउं जिसमें उनकी पैताईश हुई थी वो वक्त तो बिल्कुल मुंजमित है. और उन्होने तेह कि अब इसके बावजूब के उनको ब्रेन हम्रिज हुआ, उनका लेफ्ट आम और लेफ्ट लेग फो लाइफ पैरलाइस था, उन्होने यह तेह किया कि वो अपने गाउं में जाकर और वहां काम करेंगे. उस जमाने में मिजमा इतना छोटा सा गाउं था तर इडिंट इवन है अपने कोट. कैवी साहब ने अपना फांटन पेंड लिया और मुझे मोसीना किदवाई बताती हैं, उस जमाने में वो टेली कम्यूनिकेशन्स मिनिस्टर थी और उनको कैवी साहब ने एक खत लिखा जो पूरा का पूरा शायरी में था, जो बेसिकली एक नजम थी जिसमें उन्होंने कह कि मिजमा को एक सब पोस्ट ऑफिस के कितनी जरूरत है, इतनी चांड हुई मुसीना किदवाई के उन्होंने कहा के मैंने सब रूल्स तोड के सिर्फ उस नजम के लिए मैंने वहां एक सब पोस्ट ऑफिस लगा दिया, so that is the power of the pen, let me tell you that all the people who are here, who are recipients of the special edition pen today, are people who have had a very, very beautiful and personal relationship with Kaifi Saab and I'm very grateful to them that they have accepted this pen, I would like to tell you about my friend Bhavna Sumaya, not my friend Bhavna Sumaya, जब आप यह कहते हैं कि somebody is really, sort of absolutely, क्या कहना चले उसको, लट्टो हो गया, supposing कोई लट्टो हो गया किसी पर, तो वह कहते हैं, देखें, इनको जो है ना, उल्लू का गोश्ट खिला दिया, यह है कहां, यह है महावरा, obsessed हो गया, तो आपके जो फ्रेंड विनोत खन्ना हैं, वो उस जमान में रजनीश के यहां चले गएते हैं, तो भावना जी, बैठी में, इनके है confidence है कहां भी साथ जाते हैं, अब मुझे ऐसा लगता है, कि विनोत खन्ना को रजनीश ने आलू का दोस्त खिला दिया है, और इनको कुल भी कोई तकल्फ नही हुआ, कि मैं गलत जिशता था और इसलिए यह बहुत जरूरी था के आज का यह फंक्शन यह कॉम्पैट करें, तक यू very much for coming, may I please ask for the AV to be sure, thank you. There was a kind of a roaring silence that I heard him, whenever I was around him, I could feel that kind of a silence that engulfed me and he could absorb my noise, my restlessness was something that he embraced. And he gave me the most, you see, the attention is the most generous gift that your human being can give to another human being. When you are down there struggling and looking for a place in the sun, he had those eyes, he had that generosity to see in me something which the world could not see or did not want to see or did not have the ability to see. He had the silence because he was not full of himself, he was looking at life, he was drinking from the ways of tomorrow and I represented that to him and whenever I walked in, he smiled, he saw what I could detect him in Pratish's translation. Wherever he saw a spark of rebellion, wherever he saw audacity, he saw with audacity vulnerability also because he could feel that this person who's being audacious is being very vulnerable, he'll be trampled upon, he'll be spat upon and his hands reached out to protect me. And for me, that was Keifu sahab. For me, the defining image of Keifu sahab is when the history of this nation changed post the Babi Masjid demolition. He was in Jaan Ki Kooti one evening and I was worried about him and I remember going there to see him. He was there in the lawns. There was the sunlight, he was backlit, and there was his paraphernalia of his team that was there. He sat down with a kind of sadness which you normally see in the church on the face of Jesus. And that was courage for me. When everybody was rolling his window and locking his door, here was the icon called Keifu, he asked me, who was the heartbeat of India, who represented the plurality, who said, I will sit down here in my lawn without raising the walls. Because that ability to be trampled upon for what he stood for was courage for me, that was living, palpable courage for me. And that is what Keifu sahab means to me. The audacity, he was an embodiment of audacity. So don't civilize the persona of that man by calling him a poet. A poet is just one dimension of him. His essence was like life. You can't put a full stop on life, you can't put a full stop on Keifu. He is much bigger than the definition that we seek out to give to him. तो ये था महेश भट शबाना आजमी को लेकर हमारा शो वक्त हो चला है, लोटने का एक बफर से आपके बीच, लोटेंगे हम फर से आपके बीच अगले एपिसोड को लेकर तो इस प्रोग्राम का करते हैं, दे एंड, तब तक कि लिए देखते रहें बॉलिवड की हर खब नमस्कार